शेड को तो आना ही था मुनावर फारुखी कोई शेड से कम नहीं है भाई जब शेड निकलता है न तब वापिस मुड़के नहीं देखता है बस वो अपना लक्ष हासिल करके ही वापिस आता है और मुनावर फारुखी का लक्ष आज का क्या था पहले तो टॉ-फि डोंगरी लेके जाना है तो मुनावर फारुखी ने जैसे ही स्टोरी डाली तब डोंगरी में भीड तो पहले से ही लगी हुई थी पर कन्फरमिशन मिलने के बाद जो लोग नहीं भी आ रहे थे उन लोगों ने भी जो है अपना रस्ता जो है बुक कर लिया और वहां पर खड़े हो मुनावर फारुखी शायद आ ना पाएं शायद वो आ नहीं सकते हैं क्योंकि जो भीड थी वो आउट अफ कंट्रोल हो चुकी है पर वो ही बात है ना शेर अगर निकल चुका है तो वापस मुड के नहीं वो अपने लक्ष तक पहुंचेगा जरूर तो मुनावर फारुख जहां पर काफे सारी चीज़े तो नहीं हुई लोकब में पर इस बार जो है काफे सिदा पर्सनल चीज़े बाहर निकली पर लोगों ने कंधे से कंधा मिलाया मुनावर के साथ और मुनावर ये बात अंदर बैठे हुए सोच ही रहे थे कि क्या मालूम मेरी धज़ियां उड चुकी है पर नहीं भाई धज़ियां नहीं और जदा सपोर्ट और प्यार जो है मिल चुका है मुनावर को तो फाइनली डोंगरी पहुंच चुकी है ट्रोफी लाला क्या है आपका कहना इसके उपर इसी के साथ मैं लेती हैं जाज़न नमस्कार